हेलो गाइस, बात करेंगे nifty बैंक के बारे में। आज पूरे दिन में nifty बैंक में क्या हुआ, क्या आज पैसा बनाने का मौका था या फिर नहीं था, सबके ऊपर डिस्कशन करेंगे। लेकिन सबसे पहले आपके फ़ायदे की बात, वो है हमारा टेलीग्राम ग्रुप। डिस्क्रिप्शन में जाओ, लिंक दे रखी है, ज्वाइन कर लो। 902 मेंबर्स हैं, ज्वाइन करोगे आपका फ़ायदा, बिकॉज यहाँ पर आपको सुबह सुबह मिलते हैं लेवल्स जिससे बनेगा आपका पैसा। उसके बाद मैं आपको डायरेक्ट ट्रेड भी देता हूँ। आज के दिन जो मैंने ट्रेड दिया था, एक में हमारा 20 पॉइंट का स्टॉप लॉस लगा, लेकिन दूसरे पॉइंट में हमें 150 पॉइंट भी मिले। वो 150 पॉइंट क्या थे, 44,350 के ऊपर मैंने आपको बोला था बाय करने के लिए। ये दिखा देता हूँ अपने मेंबर्स का प्रॉफिट जो आज के दिन में बनाया है हमारे कुछ मेंबर्स ने। ज़्यादा ट्रेड नहीं दिया क्योंकि मैं खुद 12 बजे से पहले मार्केट से आउट हो गया था, क्योंकि मार्केट आज बहुत ज़्यादा ट्रैप ही था। लेकिन फिर भी कुछ कुछ तो प्रॉफिट बनाया मेंबर्स ने, जो हमेशा मैं आप लोग को दिखाता हूँ। अब देख लेते हैं कि लेवल्स क्या थे मार्केट में आज के दिन bank nifty में। मार्केट आज कर रहा था ट्रैप फुल तरीके से, वो मैं आपको बताता हूँ, समझाता हूँ कैसे। nifty की वीडियो मैंने ऑलरेडी बना के डाल दी है, तो आप वो देख लो कि किस तरीके से nifty में क्या सच में ट्रेड लाइक था माहौल या फिर नहीं था। देखो ये जितनी भी कैंडल्स यहाँ पर बनी है ना, ये सिर्फ ट्रैप के लिए हैं। जब भी हमारा जो कैंडल है वो छोटा होता है और उसका विक बड़ा होता है, यानी कि ऊपर भी स्टॉप लॉस लिया जाता है, नीचे भी स्टॉप लॉस लिया जाता है। तो ये कब तक मार्केट में चला, ये ऑलमोस्ट साढ़े दस ग्यारह बजे तक मार्केट में चला। उसके बाद मार्केट ने एक मूव दिया, यहाँ पर हमारा एक स्टॉप लॉस गया, लेकिन यहाँ पर जब 350 का लेवल दिया मैंने, यहाँ से ये वाला टारगेट आपको मिला होगा। ये टारगेट 150 पॉइंट का था, 350 से 500 काफ़ी अच्छा है। 20 पॉइंट का स्टॉप लॉस दिया, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन 150 का टारगेट मिला, ये बड़ी बात है। तो आज <coughs> आज के दिन भी हमने एक अपनी 100 पॉइंट का ट्रेड आप लोग को दिया। रोजाना मैं ऑलमोस्ट आपको एक ट्रेड तो देता ही हूँ जो हमारा 100 पॉइंट का बनता है। मार्केट में सपोर्ट लेवल आपको समझ में आ गए थे, ये रे मार्केट ने अगेन यहाँ पर आया, मार्केट ने शार्प फॉल दिखाया। अगर इसके ऊपर किसी ने बाय किया होगा, ठीक है, डे आई के ऊपर, जो कि है 44,420 के आसपास, वो उसने लिया होगा, मार्केट ऊपर गया होगा और शायद उसका कहीं ना कहीं या तो वो कॉस्ट टू कॉस्ट निकला होगा या फिर उसका स्टॉप लॉस हंट हुआ होगा। बिकॉज ये जो मार्केट का ये वाला जो मूव था ना, ये भी सिर्फ ट्रैप करने के लिए था, ठीक है, ट्रैपिंग मूव था। मार्केट ने अच्छा खासा यहाँ से ब्रेकआउट किया और यहाँ से रिजेक्शन ले लिया, ठीक है। तो यहाँ पर भी आपको ट्रैप किया, यहाँ पर भी आपको ट्रैप किया, और उसके बाद स्लो मूवमेंट, इतना स्लो मूवमेंट कि मार्केट में कोई रुकना ही नहीं चाहेगा किसी ट्रेड के अंदर। ये समझो, सबको चाहिए होते हैं कि कोई भी लेवल आ रहा है वहाँ पर फास्ट मूव करके मार्केट निकले अप साइड में। लेकिन अगर ऐसा नहीं होता तो मार्केट एक तो आपका टाइम डिके की वजह से आपका जो प्रीमियम है वो बढ़ेगा नहीं, वो कहीं ना कहीं घटेगा। और आज वैसे भी प्रीमियम हमारे अच्छे से चल नहीं रहे थे। जब हमारा मार्केट पुट में जा रहा था तो हमारे जो पुट के जो ये प्रीमियम थे वो बढ़ नहीं रहे थे और जो कॉल के प्रीमियम थे वो गिर नहीं रहे थे, ठीक है। तो उस चक्कर में मैंने आज मना कर दिया था अपने मेंबर्स को ज़्यादा ट्रेड देने से, ठीक है। कोई बात नहीं, मार्केट अगेन हमारा देख सकते हो इस बॉक्स में <coughs> कहीं ना कहीं बंद है। दो बार ब्रेकआउट किया, दोनों बार ब्रेकआउट फेल किया। nifty ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिख रहा है, bank nifty कम स्ट्रॉन्ग दिख रहा है। लेवल्स की बात कर लेते हैं, हमारे लिए 44,500 एक इंपॉर्टेंट लेवल है। अगर हम इसके ऊपर निकलते हैं, देखो ये हमारा लेवल है 480 का और ये जो भी विक बनाया है ये लेवल है 500 का। हमें आइदर 480 के ऊपर सस्टेन करें, पाँच मिनट का कैंडल या पंद्रह मिनट का कैंडल, या फिर 500 के ऊपर निकल जाए तो हमें एक बड़ा मूव ऐसा कुछ देखने को मिलेगा मंडे के दिन। डाउन साइड की बात करें तो मैं बोलूँगा ये पूरा एरिया एक ऐसा है जहाँ पर आप ट्रेड नहीं करोगे तो आपके लिए ज़्यादा बढ़िया रहेगा। अभी हमें 44,360 पे अगर किसी को ट्रेड करना है तो 320 के नीचे करें, छोटे छोटे टारगेट के लिए करें 300, 280, ठीक है। ऐसे टारगेट के लिए करोगे तो बढ़िया है, बड़े टारगेट के लिए जाओगे तो थोड़ा दिक्कत होगा। अगर डाउन साइड की बात करें तो 280 को अगर हमारा मार्केट निकालता है तो अगेन हम 160 तक के लेवल्स देख सकते हैं। मतलब ये पूरा एरिया जो पुट का है यहाँ तक आ सकते हैं और उसके बाद ये वाला लेवल यानी कि 120 बोला जाए, अगर हम 280 के नीचे ब्रेकडाउन करते हैं तो 44,100 तक भी जा सकते हैं। तो पुट में अच्छा पैसा बन सकता है आने वाले दिनों में, थोड़ा देख के रखो, ठीक है। nifty स्ट्रॉन्ग है अपसाइड के लिए, bank nifty कहीं ना कहीं साइडवेज हो रखा है तो इसको भी स्ट्रॉन्ग होना पड़ेगा, उसके लिए इसको क्लोजिंग देनी पड़ेगी forty forty four thousand five hundred के ऊपर, ठीक है। बाकी ज़्यादा कुछ <coughs> अभी है नहीं मार्केट में। <coughs> कल की वीडियो में आप लोगों के लिए लेके आऊँगा जिसमें थोड़ा और एनालिसिस करके बताऊँगा, कुछ <coughs> सॉरी कुछ ट्रेंड लाइन वगैरह बन रही है वो बताऊँगा आप लोग को। अभी थोड़ा सा तबीयत ख़राब है, आज ज़्यादा मैंने फॉलो भी नहीं किया मार्केट को, तो कल की वीडियो में थोड़ा सा देखते हैं वीकली और डेली में और मंथली में क्या चल रहा है। <coughs> अभी के लिए बस इतना है, एक ट्रेंड लाइन इस तरीके से कुछ आ रही है, अपसाइड से कुछ इस तरीके से आ रही है, इनका ये ब्रेकआउट करे, हम चाहते हैं अपसाइड निकले, डाउन साइड ना निकले। मार्केट को ऊपर जाना तो इसको इसको तोड़ना पड़ेगा, ये लेवल के ऊपर निकलना पड़ेगा, तब हमें एक अच्छा ट्रेड <coughs> कॉल साइड में मिल सकता है, ठीक है। तो हम इसका वेट करेंगे, क्योंकि पुट साइड में तो आपको बता ही दिया कि मैंने छोटे छोटे टारगेट बनाओगे तो ज़्यादा बढ़िया है। कॉल साइड में बड़ा टारगेट मिलेगा आपको forty four thousand five hundred के ऊपर। सो <coughs> आई होप आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। अगर कुछ भी अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करो, चैनल सब्सक्राइब करो, टेलीग्राम को ज्वाइन करो और कमेंट सेक्शन में कुछ पूछना है तो मेरे से पूछो, मैं उसका आंसर आपको कर दूंगा। थैंक यू सो मच, मिलते हैं कल नए वीडियो के साथ।